किड्स वक्ती से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें और यूट्यूब आप पर बेल आइकन को प्रेस करें विश्णु पुरार भगवान विश्णु द्वारा लिये गया अधारों का एक संग्रा है जब जब इस पावन धर्ती पर पापियों का आतंक बढ़ा तब तब प्रित्वी लोग को इन पापियों के आतंक से बचाने के लिए भगवान विश्णु ने कई रूप में इस पावन धर्ती पर अवतार है ये कहानी में भगवान विश्णु द्वारा ले गए गवधार की कहानी है जिसकी शुरुआत होती है विश्णु लोग के मुख्य द्वार से किसने हमारे रत को रोका मैं हूँ विजय और मैं हूँ जय हम दोनों भगवान विश्णु के समहल के मुख्य द्वार के रखशक है यहां हर किसी को अंदर आने की आग्या नहीं है चले जाओ यहां से क्या तुम जानते नहीं हम कोन हैं? इसकी आवश्यक्ता नहीं, तुम दोनों अंदर नहीं जा सकते तुमने हमें रोक कर हमारा अबमान किया है हम तुम दोनों को शाप देते हैं तुम दोनों को तीन बार उरित्ति लोग में जन्म लेना होगा और जिस विश्रू भगवान के मुख्यतार की तुम रक्षा कर रहे हो हर जन में तुम दोनों उनके सबसे बड़े शत्रू के रूप में जन लोगे और हर जन में तुम दोनों का वद भगवान विश्रू के अलग-अलग अफ्तारों के हाथों होगा इन तीन जन्मों के बाद ही तुम दोनों को फिर से सर्ग लोग में जगे मिलेगी कौन है आप दोनों जिन्नों ने हमें इतना कठोर श्राब दिया है हम दोनों भगवान ब्रह्मा के पुत्र हैं और इस तरह जय और विजय को मृत्यू लोप में यानि प्रित्वी पर जन्म लेना पड़ा इन दोनों का पहला जन्म असुर वंच में हुआ दोनों सगे भाई थे एक का नाम था हिरण्यक श्राब के अनसार दोनों ही भगवान विश्नु के कट्टर शत्रु थे और जो भी भगवान विश्नु की पूजब करता था वे उसे मौत के घाट उतार देते थे फिर चाहे वो रिशिमुनी हो या देवतार थे सारी मानों जाती इन दोनों भाईयों के आतन से पैवीत थे और थर थर कापती थे और फिर हिरण्यक्ष का वगवान विश्नु को वराह का अतार लेना पड़ा कर दो हुआ हुआ है नहीं, विश्णु में इतनी शक्ती आ गई, जिसने मेरे भाई का वद कर दिया, मैं विश्णु का नाश कर दूँगा, सारे देवताओं का मिटा दूँगा, मुझे विनाश चाहिए, विनाश! हाई विनाश जिसी अरिविधाश अरे विनाशheid मारे च्चाथी चावला कुछाव या आगे बताओ तीरों लोकों का स्वामी कौन है अगोंग भूम, वही हुमें पारने वाले है और हम उमें पारने वाले प्चावो! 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 पुल मैं लटाक़ रई! के इस्मा हमा लटाक़? प्चावो! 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 अबो! प्चावो! हैं देवता देवता यह किसे आगे कोई भी असुर जीवित नहीं बजा चाहिए इस तरह तो हम देवताओं से तब तक हारते रहेंगे जब तक हम उनसे अधिक शक्ति शाली नहीं हो जाते मुझे अपनी शक्ती बढ़ानी होगी अगर मुझे तीनों लोकों का स्वामी बनना है तो मुझे विश्णु से अधिक शक्ति प्राप्त करनी होगी और इस शक्ति को पाने का एक ही उपाए है बस एक ही उपाए और फिर अपनी शक्ति को बढ़ानी के लिए ही रणने कश्यकु ने मंद्रा चलम पहाड़ पर एक एक आंत खेनी चंगल में गोर तप करना शूर गया प्रम्ह दिवाय नमा ना उसे तिक्की परवाल रात की और ना ही उसे जले जानल का वाले तो दिन से राद हुए और राद से एक नया दिन निकला और इसी तरह हाफते और महीं में बीटने लगे तेज अवादे कलक्ती दूट तुफानी बारिश और कलकलाती पिश्चिन फिरने कश्यकू के तपकूपन नहीं गया इसी तरह खार अडिक किसी पर्वत की तरह देल जब से हरने कश्यकूपने अपनी तपस्या शुरू की है तपसे असुरों ने भी प्रत्वी लोग पर अपने अध्याचार बंद कर दिये हैं हाँ और ये हमारे लिए सुनहरा अफसर है इन असुरों की शक्ति को हमेशा हमेशा के लिए नस्ट कर देने का और जब हिरने कश्यकूपन लोटेगा तो उसके पास शक्ति तो होगी परन्तू लड़ने के लिए उसकी सेना नहीं होगी भागो! भागो! देवता लोग हम पर आकरमन करने आ रहे हैं भागो! बिना हमसे राजा के हम इंका सामना नहीं कर सके भागो! जान दो जब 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 उसके बिचे साना वागो! जिस तरह असुरों मनेशों के साथ हच्ट्यचार किया था, देवताओंने उन असुरों को मार करने अउस अत्यक्ति त्यचार का पत्ल्या ले만 दिया प्रोल ार गयाँ जल को ते सिर। आप सवेम अन्मान इंद्र ने उच देवताओं के साथ हीरनी कश्पू के राज़माँ पर आक्ष एक उच में और उसी को तैस नैस करते हैं असूर राज्चे की महरानी कहा दूँँ भिरन्य कशुपु की पत्नी सहाख्षाथ हमारे सामने खड़ी है हे देव मैं आपसे विंती करती हूँ क्या आप मेरे प्राण ना ले क्योंकि क्योंकि मेरे अंदर एक और प्राण है जो सांस ले रहा है मैं मैं मा बनने वाली हूँ नहीं मैं ये नहीं होने दूँगा चलो छोड़ दो मुझे कैसे देवता हो तुँ जो इक पराइस्त्री को इस तरह बलपुर्मक ले जा रहे हो असूर भी ऐसा भूगर्म नहीं करते जानी तो मुझे इसमें मेरा और मेरे होने वाले बच्चे का क्या दोश है जो आप हम दोनों का वद करना चाहते हैं तुम्हारा दोश यही है कि तुम हिरन्य कशिपू के वन्शच को जन्म देने वाली हो और देवताओं और मानवजाती की भलाई के लिए मैं इस शिशू के जन्म लेते ही इसका वद्ध कर दूँगा नहीं, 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 ने शिशू को मत मारो नारायन, नारायन, ब्रैना मुनिवा हे इंद्रदेव, इस तरह एक पराईस्त्री को बल पूर्वक अपने साथ ले जाना आपको शोबा नहीं देता, नारायन, नारायन मुनिवार, ये हिरन्य कशिपू की पत्नी है और उसकी संतान को जन्म देने वाली है जब तक उस संतान का जन्म नहीं हो जाता, ये मेरी देखरेक में रहेंगी नारायन, नारायन हें इंद्र देव, इस शिशू के चन्म के पश्षाद, क्या आप दोनों को सुरक्षित वापस भेज देंगे? उस हिरन्य कशिपू की संतान को में जीवित नहीं छोड़ेंगी उसके जन्म लेते ही मैं उसका वक्त कर दो, उसके बाद ले जाने की आप या देदूगा मत मारो, तया करो मेरी शिशुपर, मत मारो इसे मत मारो नारायन, नारायन हें इंद्र देव, ये आवशक तो नहीं के हिरन कश्यपू की संतान भी उसी की तरह हो आप विधी की विधान को रोकने की कोशिश क्यों कर रहे हैं नारायन, नारायन मुलिवार, मैं कुछ समझा नहीं नारायन, नारायन हे देव, इस देवी के अंदर जो शिशु सांस ले रहा है वो एक बालक है और ये कोई साधान बालक नहीं होगा ये तो भागवान विष्णू का परमभक्त होगा और जब तक इस प्रत्वी लोग पर मनुष्य रहेंगे तब तक वे सब इस बालक की भक्ती से प्रेनना लेते रहेंगे हे इंदर देव, ऐसे महानात्मा की मृत्यू आपके हाथ में नहीं लिखी है नाराया, नाराया हे मुरीवल, मुझे आपकी भविष्यवानी में पूरी आस्था है मैं इस देवी को इसी खण मुक्त करता हूँ अब ये अपनी च्छानुसार कहीं भी जा सकती है नाराया, नाराया और नारदमुनी, हिरने कश्यपु की पत्नी को अपने साथ अपने आश्रम में ले आए पत्री, तुम्हारे स्वामी का राजमहल अगनी में जलकर समाप्त हो चुका है जब तक हिरने कश्यपु अपना तप पूरा करके तुम्हें लेने ना आए तुम यहां रुख सकती हो यहां तुम्हें तुम्हारे महलों का आराम तो नहीं मिलेगा परन्तु भागवान मिश्णु में ध्यान लगाओगी तो मन की शांती अवश्य मिलेगी ना रायन ना रायन उधर हिरन कश्यपु की कठूर तपस्या चानी थी वो पहाल की तरह इतना हडिक था कि हिरन कश्यपु पर चीठियों ने अपना घर बना लिया ना रायन ना रायन इस संसार में जिस किसी का भी जन्म होता है उसकी आत्मा में भागवान विश्णु का ही वास है फिर चाहे वो प्राणी इंसान हो या छोटा सा ये पोधा ना रायन ना रायन पुत्री हर इंसान का शरीर पांच तत्वों से पना होता है ये पंच तत्व इस पूरे प्रह्माण का एक हिस्सा है इसी लिए मनुष्य का ये शरीर नश्वर है इंसान को चाहिए कि जब तक उसका शरीर नश्वर ना हो वो अपने मन को पवित्र रखे और भगवान विश्नु में अपना ध्यान लगाए नारद मुनी कहते गए और महारानी कयादू ध्यान मगन होकर सुमती रही नारद मुनी की ये भक्ती भरी बातें न सिर्फ महारानी को प्रभावित कर रही थी बल्कि उनके पेट में पल रहे उनके पुत्र के मन पर भी ये विजार एक अमिक छाप छोड़ रहे थे और इसी तरह समय का चक्र भूंतरा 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 इतने कठोर तप के बाद भी रम्ह देव प्रसंद नहीं हो परन्तु हिरन्य कर शुकिए एक असुर्थ वो इतनी जल्दिन हार माने वारान देवा वो अपने कठोर तप में लीड रहा उसके तप की अगनी इतनी तेज हो गई कि उसका पूरा शरीर जलने लगा नदी और सागर का पानी उबलने लगा सारा ब्रह्मान्द इस तप की गई को मैसूस कर रहा प्रित्वी कांपने लगी ऐसा लगने लगा जैसे सारी प्रित्वी चलकर पासर हो जाए जब कोई इतने लगन से वर्षु तक और तबस्या करता है तो भागवान भी अपने उस भक्त के सामने आनी पर मजबूर हो जाते ही उठों हिरन्य कशिपू मैं तुम्हारे तब से प्रसंन हुआ वर्माववद्स भगवन मुझे इतनी शक्ति प्रदान कीजिए कि मेरा वद्ध ना तो किसी मनुष्य के हाथों हो ना किसी देटा और ना किसी पशू या पक्षी के हाथों ना तो कोई मुझे हतियार से मार पाए और ना ही बिना हतियारों के ना तो मेरा वद्ध दिन में हो पाए और ना ही रात में ना मुझे कोई अंदर मार पाए और ना ही बाहार ना मेरा वद पृत्वी पर हो ना जल में और ना ही आकाश में हे प्रम्हदेव मुझे वर्दान वीजिये कि मैं तीनों लोकों का सबसे बल्शाली राजा बनूँ पुट्र मैं चानता हूँ कि तुम इस वर्दान का प्रयोग तीनों लोग पर विजय प्राप्त करने के लिए करोगे परंतु इसमर्ण रखना हर मांगे हुए वर्दान के पीछे उसका तोड़ भी छुपा होता है मैं तुम्हें तुम्हारा मांगा हुआ वर्दान देता हूँ तथास तुप विष्टू अब तुम्हें मेरी शक्ती के सामने सर छुकाना ही पड़ेगा तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता कोई नहीं हूआ हूआ हुआ हूँ इया जोट कर दो कर दो महराज महराज जब आप जंगल में कठोर तब कर रहे थे तब देवताओं ने हम पर आक्रमन कर दिया और हमारे राज्यू को पूरी तरह से नश्ट कर दिया मेरे बहार्दूर सैदी को मैं तुम सब को ये वचन देता हूँ कि मैं उन देवताओं को नहीं छोड़ूगा उन सब से एके करके भद्रा लूँगा अपने सारे साथ योग को जमा करो और देवताओं पर आक्रमन की तयारी शुरू करो विनाश देवताओं का विनाश विष्णू का विनाश मनुष्य जाती का विनाश तयारी शुरू करो हिरन कश्यपू अपनी पत्नी को भी आश्रम से वापस महल में लिवा नाया था तब तक हिरन कश्यपू के पुत्र के जन्म होने का समय आ गया महाराज की जय महाराज महाराणी ने एक सुन्दर पुत्र को जन्म दिया है मेरा पुत्र मुझसे भी बलवान होगा मैं सारे देवताओं का विनाश करूगा और मेरा पुत्र मेरे साथ तीनों लोकों पर राज करेगा परन्तु पुत्र सबसे पहले मुझे तुम्हारा एक अच्छा सा नाम रखना होगा प्रहलाद प्रहलाद अच्छा नाम है अच्छा नाम है राज करेगा तीनों लोकों पर मेरे साथ वो है मेरा पुत्र प्रहलाद अलतु आरा पुत्र आप अच्छा नाम है विर्डाश साने करे कि अटारी, एाला एाल ... विर्णाश के बाल ही विर्णाश ... झाल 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 आज से मैं तीनों लोकों का स्वामी हूँ मुझसे शक्तिशाली तीनों लोकों में कोई नहीं है आज के बाद हर जगे मेरी पूजा होगी हिरन्य कश्चिपू की पूजा सुना हिरन्य कश्चिपू की पूजा मृत्यू के पैसे सारे दोताने हिरन्य कश्चिपू के सामने अपना सर जुका हिया मन से ना सही परंतु दिखाने के लिए उन्होंने हिरन्य कश्चिपू की पूजा करनी शुरु कर दी भगवान बनकर हिरन्य कश्चिपू को एक अलग ही आनंद मिल रहा था परंतु वो ये नहीं जानता था कि जोर जबदस्ती की भक्ती दो से चार दिन की हो सकती है सारी उन्हों की नहीं हुआ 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 है कि अभगवान और कब तक हमें इस दुष्ट हिर्ण कश्चिपू के अत्याचार को सेहना पड़ेगा प्रभू आप इस अहंकारी से हमारी रक्षा कर सकते हैं देवगण आप सभी निश्चिंत रहिए हिर्ण्य कश्चिपू के बाप का घड़ा अब भर चुका है उसकी मृत्यू निकटा चुकी है हिर्ण्य कश्चिपू को ब्रह्मा जी द्वारा दिये गए वर्तान के कारें वो अभी तक जीवित है सही समय आने पर मैं स्वयम अफ्तार लेकर उस पापी हिर्ण्य कश्चिपू का वद्ध करूगा परंतू प्रभू वो सही समय कबा आएगा जब हिर्ण्य कश्चिपू अपने ही पुत्र प्रहलाद का वद्ध करने का प्यास करेगा तब प्रहलाद समय के साथ साथ बड़ा हो रहा था जो बातें उसमें अपनी मा के गर्व में रहकर नारद मुनी के मुक से सुनी थी वो बातें अब शब्द बनकर उसके मुक से भूलों की तरह ज़र रहे थे प्रहलाद मेरे पुत्र इन तीनों लोकों का भगवान कौन है भगवान विश्णू नहीं नहीं मेरे पुत्र इन तीनों लोकों का स्वामी मैं हूं तुम्हारा पिताश्री हिरन्यकश्यपू हाँ परन्तों पिताश्री आपके अंदर भी तो भगवान विश्णू का वास है प्रहलाद विश्णू हम असुरों का सबसे बड़ा शत्रू है समय आ गया है कि तुम्हें अपने शत्रों की पैचान होनी चाहिए इसलिए कल से तुम अपनी शिक्षा के लिए गुरु कुल जा रहे हूँ हिरन्यकश्यपू ने प्रहलाद की शिक्षा के लिए महागुरू शुक्राचार के पुत्र, शुन्द और अर्मक के पास भेज दिया हिरन्यकश्यपू ने इन दोनों को साउधान कर दिया था कि किसी ने प्रहलाद के मन में विश्णू के प्रती श्रद्धा जगा दी थी अब ये काम इन दोनों गुरूं का था कि वो किस तरह से प्रहलाद के मन से भगवान विश्णू की श्रद्धा निकाल कर उसके पिता हिरन्यकश्यपू को तीनों लोग के भगवान के रुप में स्थापित करें परन्तु भगवान विश्णु तो मनों प्रहलात के रूम रूम में बसे थे पुत्र शिक्षा का एक एहम उद्देश ये होता है कि हम अपने मित्र और शत्रू की पहचान कर सके परन्तु गुरुजी मेरा तो कोई भी शत्रू नहीं पुत्र असुरू के सबसे बड़े शत्रू है देवता और उन देवताओं के रक्षक विश्णु गुरुदेव ये कैसे मुम्किन है सारे जग के पालनहार भगवान विश्णु किसी के शत्रू कैसे हो सकते है प्रहलात बताओ किसने तुभारे कान भरे है कौन है जो तुम्हें विश्णु के बारे में ऐसी बाते बताता है नाम बता उसका गुरुजी वो कोई और नहीं स्वयम भगवान विश्णु है वहीं है जो मेरे मन को ग्यान के भंडार से भर देते हैं तुम ऐसे नहीं मानोगे मुझे पता है तुम जैसे लड़कों कैसे ठीक किया जाता है बोलो बोलो प्रदाद हम कहते हैं बोलो विश्णु हमारा सबसे बड़ा शट्रू है वो वो एक काया है तुम बोज़ देखो या नहीं वो विश्णू तुम्हारे पिताश्री के भाई से कहीं दुपका हुआ है महराज रहने के शुकू असुरों के ही नहीं इनों लोगों के भवाद तुम विश्णू की नहीं अपने पिताश्री की पुजा करोगे गुरुजी बेचारे प्रहलाद को अपनी छड़ी से बाढ़ दे और गुरुजी बरन्तु आश्यरी की बाद तो ये थी कि प्रहलाद के मुख से एक बार भी चीख नहीं थी वहाँ उपस्थित सारे बच्चे इस बात से हैरान थे और गुरुजी उन्हें तो समझ ही नहीं आ रहा था कि वह अपना गुस्सा एक बच्चे पर उतार रहे हैं या एक पत्थर पर प्रहलाद जब गुरुजी तुम्हें छड़ी से मार रहे थे तब क्या तुम्हें दर्द नहीं हो रहा था नहीं अगर गुरुजी ने मुझे इतना मारा होता ना तो मैं तो बेहोशी हो जाता लेकिन जब हम सभी को दर्द होता है तो तुम्हें दर्द क्यों नहीं हुआ हाँ देखो देखो तुम्हारे हाथ पर घाओ भी है हमें दर्ध तब होता है जब हम उस दर्ध पर ध्यान देते हैं जिस समय गुरुजी मुझे अपनी छड़ी से मार रहे थे उस समय मेरा ध्यान दर्ध पर था ही नहीं तो फिर किस पर था? भगवान विश्णु पर मैं आखे बन करके उनीका ध्यान कर रहा था और मुझे पता ही नहीं चला कब गुरुजी ने मुझे मारना शुरू किया और कब बन किया अच्छा क्या क्या इतनी शक्ति है भगवान विश्णु की प्रात्ना में वे तो शक्ति का भंडार है क्या तुमने भगवान विश्णु को देखा है हाँ वे तो सर्व विध्यमान है हर जीवित प्रानी में उनका वास है अच्छा तो फिर हम उन्हें क्यों नहीं देख पा रहे हैं तुम सब भी भगवान विश्णु को देख सकते हो अपने आपको भगवान विश्णु को सौब दो अपने मन को भगवान विश्णु की शद्धा से भर दो मेरे साथ बोलो परलाद तुम मेरे बागी शिष्णु को भी भरका रहे हो अरे मैंने तुम्हारे जैसा पुत्र आज तक नहीं देखा जो अपने पिता की सबसे बड़े शत्रू की प्रार्थ ना करता है दुष्ट पालक, क्या तुम्हें पता नहीं कि ये वही कायर विश्णू है जिसने तुम्हारे अपने चाचा हिरन यक्ष का चल से वद्ध किया था गुरुदेव, क्या बता सकते हैं कि भगवान विश्णू ने मेरे चाचा का वद्ध क्यों किया? हाँ, अवश्य बताऊंगा ताकि तुम्हें पता चल सके कि विश्णू कितना कप्टी है सुनो, एक दिन की बात है महावाली हिरन एक्ष ने सर्ग पर आकरमन कर दिया आकरमन करो सारे देवतां उनकी प्रई से बात करें और यहां वाँ चिप गए अयो देवतां कहां चिप गए तुम सब के सब क्या इस वर में कोई ऐसा देवता नहीं है जो मेरे साथ तुन्दियुद कर सके यहां प्रिसा देवता देवतां आए नहीं है कर दो विश्णू मैं तुम्हें पैचान गया हूँ तुम्ही हो ना जिसने वरा गरूप लेकर पित्थियू को बचाया अगर तुम्हें शक्ती है तो आओ आओ विश्णू आओ कायर आओ विश्णू और इस तरह उस कप्टी विश्णू ने तुम्हारे चाचा को चल से मार डाला क्या अब भी तुम उस कप्टी विश्णू की पूजा करना चाहते हो गुरुदेव अगर कोई मुझे मारेगा या दुख पचाएगा तो क्या मेरे पिताश्री उसे दंड नहीं देंगे अवश्य देंगे तो फिर गुरुदेव भगवान विश्णू तो इस पुरे ब्रह्मान के रक्षक है और जो भी उनके भक्तों को हानी पहुचाने की कोशिश करेगा वे तो उसे दंड अवश्य देंगे भगवान विश्णू ने मेरे चाचा का वद करके कोई गलत कारे नहीं किया है उनोंने तो मेरे चाचा को दंड दिया है पहलाद, तुम्हें पता नहीं, तुम्हारे विचार कितने खतरनाख है क्या तुम्हें भगवान नहीं लगता गुरुदेव, क्या भग की कारण मुझे सत्ले का रास्ता त्याग देना चाहिए तुम से बहस करना व्यर्थ है अगर तुम लोगों ने भी प्रलाद की तरह बोलना शुरू किया तो याद रखना तुम सभी को कठोर से कठोर दंग दिया जाएगा जाओ, सो जाओ इसी तरह समय का चक्र आगे बढ़ता रहा एक दिन हिरन्य कश्चपु को अपने पुत्र प्रहलाद से मिलने की एक्षा हुए उन्होंने तुरंत उसे अपने पास बलवा लिया तीनों लोगों के देवता को मेरा प्राम पूत्र कितने दिवस हो गए तुम्हें देखे हुए मेरा मन तुमसे मिलने के लिए व्याकुल हो रहा था मेरे पुत्र प्रणाम पिताश्री प्रहलाद मेरे पुत्र मैं तुम्हें लंबी आयू का आशिरवात देता पुत्र क्या सीखा है तुमने अपने गुरु से बताओ बताओ हमारा सबसे बड़ा धार्म क्या है पिताश्री हर प्रानी का सबसे बड़ा धर्म यही है कि वो भगवान विश्णु की प्राथना में अपना सारा जीवन लगा दी यही सिखाया है तुमने मेरे पुत्र को हैं मेरे सबसे बड़े शत्रू की प्रार्थना शमार करे महाराज परंतु जो शब्द आपकी पुत्र के मुक से लिकल रहे हैं वो मेरे सिखाय हुए नहीं है परंतु परंतु परलाद वही बोलता है जो इसके मन में आता है मेरा पुत्र होकर भी तुमने मुझे दुख पहुचाया है बताओ, बताओ कौन तुम्हे भड़का रहा है, बताओ जो भी भगवान विश्रु में मन लगाता है उसके अंदर अपने आप ही ज्यान का सागर फूट पड़ता है पिताश्री, आप भी एक बार भगवान विश्रु की प्रातना करके देखिए आपका मन भी पवित्र विचारों से भर जाएगा आज मैं तेरे अंदर से विश्रु का भूद निकाल कर रहूँगा पिताश्री, जब तक मेरे अंदर प्राण है तब तक आप भगवान विश्रु को मेरे अंदर से निकाल नहीं पाएगे तो ठीक है आज मैं तेरा वत करके तेरे अंदर के इस विश्रु को हमेशा हमेशा के लिए समाप कर दूँगा माराज, यह आप क्या कर रहे हैं? यह आपका पुत्र है, आपका अपना लूग यह हमारा पुत्र नहीं हो सकता नहीं! हमारे पुत्र के बेश में यह हमारा शत्रु है और हम अपने शत्रु को कभी जीवित नहीं छोलती तुम्हें भी ये वली दीर इसे मरना होगा ले जाओ इसे और सारे असुर्बालोकों के सामने इसका सर काट दो ताकि फिर कोई विश्णू का नाम ना ले महाराज महाराज क्षवा कर दीजिए उसे अभी वह बालक है प्रहलाद क्या तुम्हें मौत का भी भय नहीं भग्वान विश्णु में ध्यान लगाना मेरा धर्म है और हमारा धर्म है महाराज की आग्या का बालन करना तो फिर आप अपने धर्म का बालन कीजिए और मैं अपने धर्म का पालन करूंगा प्तु मैं पर कंड, ऑदटa के कि इसे टुम और तुम औरेक Soup झालुत के तुम पालना भाश सम्टों मैं तुम कि और ख सकत्ली ह्ला मैं फिरूइ टॉछ rights उे सकतु तुम अँछ्छूंखूंए हैं ् I ब ब ब बха-ग, तुम्हे जड करें है थाया है इसमें आश्य पिष्टू की कोई जाल है मैं विश्णों को जीतने नहीं दूगा सारी शक्ति दगादो प्रलाद जीवित नहीं बचना चाहिए अगर वो जीवित बच गया तो तुम सब जीवित नहीं बचोगे सुरे तुम लोगों ने कर दो जादे नहीं बहुते वित है अगर皆さん को उने चाहिए पिर बचल के पार मिले Works तुम से बचल मिले synchronी जीवित नहीं बचल इंओना कने फिर्दों तुम संची से खनो झा Philip मेहित बचल इसे विशेल संपो से डस्मादोर इसे विजेले संपो से डस्मादोर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो प्रहलाद को जंगली हाथियों के सामने भेग दो यह हाथी इसे कुचल के रख देंगे हैँयों घुआ देंगे उन्हीं G ऱ बाय करते हैं तीनों लोग से लाकर इसे ऐसा विश्पिलाओ कि जिसे पीते इसे मृत्तिव आजाए जाओ और इस तरह हिरन ने कश्चिकू और उसके सेनिकों ने ना जाने कितनी प्रयास किये प्रहलात का उबद करने के लिए परन्तु हर बार भगवान विश्ण के जमकार ने प्रहलात की जान में चाले इसके बाद भी हिरन कश्चिकू की समझ में भगवान विश्ण की महिमा नहीं आई वो तो कुरूद के मारे अंधा हो चुका था हर तरप से हताश दिरन कश्चिकू की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे ऐसे में उसे अपनी प्रहलात के मुख से लगते ही विश्वी अम्रत बन गया कोई तो ऐसी शक्ति है जो प्रहलात को मारने नहीं दे रहे क्या इन तीनों लोग में कोई ऐसी शक्ति नहीं जो प्रहलात कुमार सके है एक शक्ति है हुलीगा हुलीगा मैं तुम्हारी ही प्रदीक्षा कर रहा था अब तुम्हीं मेरी मदद कर सकती हो हुलीगा मेरी बहन तुम्हीं मदद कर सकती हो तुम्हीं मदद कर सकती है और नहीं अगनी उसे जला सकती है है ना अब उस वस्त्र को इस्तेमाल करने की घरी आ गई है मेरी बहन इस वस्त्र से किसकी रक्षा करनी है भया रक्षा नहीं वद करना है वद मेरे सबसे बड़े शक्त विष्टू के भक्त प्रहलाद का भया सारे असूर जानते हैं कि आप अपने पुत्र का वद करने का प्रयास कर रहे हैं परन्तु किसी न किसी कारणवश आप सफल नहीं हो पा रहें इसके पीछे अवश्य ही कोई कारण है भया आप एक बार फिर विचार कर लीजिए आखिर प्रलहाद आपका पुत्र है भूलीका, भूलीका मत कहो उसे मेरा पुत्र, मत कहो पुत्र के नाम पर वो मेरे माथे का कलंग है कलंग और हाँ भूलीका, मैंने तुम्हें यहां सलाह देने के लिए नहीं बुलाया है इस खशन मेरे जीवन का एक ये उद्देश है प्रहलात का वत, बस ठीक है भाईया, मैं आपकी सहायता करने के लिए तयार बताइए, बताइए मुझे क्या करना होगा हिरण्यक कशपू ने सोच रखा था इस बार भगवान विश्णू की कोई भी चाला की प्रहलात को मरने से नहीं बचा सकती थी इसके लिए उसने अपने महल के चार दिवारी के अंदर एक बहुत बड़ी चिता तयार करवाई कोई भी अधिती ये शकती इस चार दिवारी के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती थी हिरण्यक कशपू को पूरा यकीन था कि भगवान विश्णू भी उसके भहे से यहां आने की हिम्मत नहीं करेंगे होलिका प्रहलात के साथ वहां आप पहुचे होलिका का शरीर उस अध्वुद वस्तर से ढगा हुआ था जिसे अगनी चला नहीं सकती थी प्रहलात का चैरा पहले की तरह शाम था वो तो हमेशा की तरह अगवान विश्णू के ध्यान में मगन था होलिका उसे लेकर चिता पर बैठ गए प्रहलात को उसने अपनी गोध में बिठा लिया और फिर हिरन्य कश्यपु ने अपनी पास खड़े असुर सेने को अपिशारत ले अगनी अगनी मिश्पुट, आक सतु भी प्रहात नहीं बचासाँ अगनी नहीं बचासाँ पयाँ!! होलीका, होलीका, नहीं, होलीका नहीं भर सकती, मेरी बैर नहीं भर सकती, होलीका और इस बार भी भगवान विश्नु ने अपने भक्त प्रहलात की जान बचाली, होलीका तो जल गई, परन्तु विश्नु भक्त प्रहलात को कुछ नहीं हुआ, हर साल हम इसी होलीका को चलाते हैं, और अगले दिन रंगों का त्यवहार होली बनाते हैं अगले अगले बनाते हैं नारत ने कुछ ज्यान दिया जब बागी देट मितलता चोटी से युंद में इदनी इस सत्र की राह से चलता था गुर्णों ने जो दन ने इसके पारे देला था विष्णु थे जब साथ चले फिर कैसे वो अकेला था रास्ते जो अपना एर उसने रागत भी हो नहीं चोड़ा लेली वचन सत्चारी की उसने उसने कभी न वचन तोड़ा था उस जैसा भक्त बसे सा लोखों में अकेला था उसने करता है इस घटना के बाद हिरण ने कश्यपू की रातों की नीम भी उड़ गई और एक रात वो अचानक नीम से जाग उड़े विष्टू कायार काँ छिपाय तू है अगर तुझ में सच मुझ शक्ति है तो मेरे सामने आँ ताइरों की तरह मेरे ही पुत्र को मेरे विरुत जो बढ़का रहे तू सामने आँ तू भगवान नहीं छल करने वाला एक कप्ती है कप्ती और इसका तर्ट मैं तुझे इस तक के सामने तुटा फुष्टू आयार मेरे सामने तू कोई भी चाल चल ले तू मुझे नहीं मार सकता जो कि मैं अमर हूँ सुना तुमने मैं अमर हूँ प्रहलाद तीनों लोग मेरे नाम से काम दें इसे में इतनी शक्ति नहीं जो मुझसे टक्कर ले सकें मैं मृत्यू को भी परास्त कर सकता परन्तू तुम्हारे अंदर इतनी शक्ति कहां से आई जो मृत्यू तुम्हें छू नहीं पा रही है कहां से आई बताओ पिताश्री मेरे अंदर जो भी शक्ति है वो भगवान विश्णू की शक्ति है मेरे अंदर ही नहीं आपके अंदर भी जो शक्ति है वो कोई और नहीं भगवान विश्णू ही है तीनों लोकों में जितनी भी शक्तियां हैं उन सब में भगवान विश्णू का ही वास है भगवान विश्णू तो इस संसार के कणण में समाय है ओ अगर तुम्हारा विश्णू कणण में समाया है तो फिर दिखाई क्यों नहीं देता कहा है वो काईलों की तरह क्यों शिपा है सामने क्यों नहीं आता मैं तो मैं तो कब से उसे ढूड़ रहा हूं कब से पिता श्री आप अपने आखों के सामने से घमन का पर्दा हटा की देखिए आपको भी भगवान विश्णू अवश्य दिखाई देंगे प्रहला खमंड का पर्दा मेरी आखों पर नहीं बल्कि तुम्हारी आखों पर पड़ा हुआ है अगर तुम्हारा विश्णू सर्व विद्यमान है तो उसे इस तक तेस ठंब में भी होना चाहिए और अगर वो तीनों लोकों का रक्षक है तो वो तुमें भी बचाने अव अश्या आएगा आएगा ना जी पिता श्वीक अच्छा ठीक है मैं भी देखता हूं जाओ जाकर उस अगनी से तखते हुए स्थम्वत अपनी भुजाओं में फड़ों अगर तुम सच बोल रहे हो तो तुमें कुछ नहीं होगा हाँ मेरे पुत्र तुमें कुछ नहीं होगा नहीं तो ये तपता हुआ इस ठंब तुमें भी जला देगा जाओ जाओ प्रेलाद जाओ कर दो प्र झाल ग्राजब और जाल झाल झाल तुझो भी है, मैं तुझे दीवित नहीं छड़ूगा हिरन्य का शपू, आज तेरे बाप का घड़ा भर सुका है ये ख्रण तेरे जीवन का अंतिम चंड है तू मुझे नहीं वार सकता, मैं हमर हूँ, हमर मुझे तो स्वयम ब्रह्मदेव ने वर्दान दिया है सुना कुम ने, ब्रह्मदेव ने वर्दान दिया है याद कर अपने वर्दान को मेरा वदना तो कोई इंसान, ना कोई देवता, ना कोई पशू, और ना ही कोई पक्षी कर सकता है अपने, ना तो मैं इंसान हूँ, ना ही पशू, ना ही कोई देवता, और ना ही कोई पक्षी मेरा वदना तो आकाश में हो सकता है, ना पृत्वी पर और ना जल में ना घर के अंदर हो सकता है, और ना घर के बाहा अट्वाँ झाल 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 कर दो कर दो कर दो ये जगह ना तो आताज है, ना ही चल्ट, ना खर के अंदर है, और ना ही घर के पाहर, मेरा वद ना तो दिन में हो सकता है, और ना ही रात में, ये समय ना तो दिन है, और ना ही रात, ये दिन और रात के पीज की, संध्या पेला है, मेरा वज किसी भी हत्यार से नहीं हो सकता और नाई बिना हत्यार के तुम्हारा वज किसी हत्यार से नहीं अपने हाथों के नाहूनों से काम गा रनका refuse टोम्मा के व्रतान को थूटा सा बिद्वाद होने लिया आव तम्हारी इंप्रिट्यू थेश्चेद्वार और इस तरह प्रह्मदेव के वर्दान की लाज रबते हुए अपान फिश्णु ने अपने नरसी आउतार में हिरण्य कश्यपू का वद कर दिया भागो, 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 भागो सारे देवता भावकर देवी लक्षमी की सहायता मागने पूँच गए माता भगवान विश्णू के इस रूद रूप को अब आप ही शांत कर सकती है हम में से कोई भी नर्सिंग के क्रोध को शांत करने की शक्ती नहीं जुटा पा रहा है अगर उने शांत नहीं किया गया तो उनका क्रोध सारी सुष्टी को नश्ट करतेगा मैं भी नर्सिंग के क्रोध को शांत नहीं कर सकती उनका परमभद प्रलहाद ही अब उनके इस विनाशकारी रूप को शांत कर सकता है सारे देवतागण लोटकर प्रहलाद के पास आए और उससे कहा कि वो नर्सिंग को अपनी प्रार्थना से शांत करे प्रहलाद को अपने पिता के मृत्यों का दुख था परन्तु उससे अपने करतेव का भी पालन करना था वो नर्सिंग के सामने हाथ जोड़ कर खड़ाओंगे ये प्रभू आप तो प्रेम और दया के सागर हैं मैं अपने पिता श्री की ओर से आपसे शमा मांगता हूँ प्रभू मेरे पिता की आत्मा को शमा कर दीजिए प्रभू अपने इस छोटे से जीवन काल में मैंने भी भूल किये हैं अपने पिता की आग्या की अवहेलना करते हुए मैंने आपकी पूजा की इसी कारण वे आपकी शत्रु बन गए मैं भी अपने पिताश्री के इस पाप में पूरी थरह भागेदार हूँ इत इनों लोकों के रक्षक मुझे भी शमा कर दीजिए पुत्र शमा तो मुझे तुमसे मांगनी चाहिए तुम मेरे परम भक्त हो फिर भी मैंने तुम्हारी सहायता करने में बहुत देल कर दी मेरी वज़ा से तुम्हें अपने पिता के गुरूरता को सहन करना पराओ ये मेरे परम भक्त प्रहलाद मुझे एक शमा कर दो हे परम पिता इन अत्याचारू ने मुझे ये बता दिया कि मेरे अंदर आपके लिए कितनी भक्ती है और ये भक्ती मैं जीवन भर कम नहीं होने दूँगा भत्रणादी जै भत्रणादी जै भत्रणादी जै भत्रणादी जै पुत्र मैं तुम्हारे तब से अत्यमत प्रसन हूं भोलो बोलो क्या वर्दान चाहिए तुम्हें रभू सब कुछ तो है मेरे पास आपकी भक्ती ने मुझे तीनों लोगों का सुख दे दिया है और आज मैंने आपको साक्षात रूप में देख लिया बस इसी तरह आप मुझ पर अपनी कृपत रुष्टी बनाए रखिए प्रहला इतनी कम आयों में तुम विद्वानों की तरह बाती कर रहे हो फिर भी मैं चाहता हूं तुम मुझसे कुछ मांगो भगवन आप मेरे पिता श्री को उनके सारे बापों से मुक्त कर दीजिए जीवन भर व्यापकी महांता को पहचान नहीं पाई प्रभू आप उन्हें अपनी शरन में ले लीजिए ये प्रहला जिस प्राणी का तुम जैसा पुत्र हो वो अपनी बृत्यू के बाद वैसे ही सारे पापों से मुक्त हो जाता है पुत्र आज से ये विशाल सामराज्यत तुम्हारा है तुम अपने पिता की जगह राज करो और अपने धर्म और मानोता के प्रती अपने करतव्यों का पालन करो जो आ गया प्रभू भगवन आप सभी देवताओं को मेरे पिताश्री के कारण जो दुख सहना पड़ा उसके लिए मैं आपसे शमा चाता हूँ ग्रिपा करके आप सभी देवताओं मेरे मृत्य पिताश्री की आत्मा को शमा कर दीजिए ऐसा ही होगा पुत्र जाओ और जाकर अपने पिताश्री का अंतिम संसकार करो इससे उनकी आत्मा को शांती मिलेगी और फिर अपने पिता के अंतिम संसकार के बाद प्रहलाद को उसके पिता की जगह राजगर्दी पर बिठाए गया प्रहलाद ने अपनी भक्ती से सिद्ध कर दिया कि अगर मन में भक्ती भावना है तो भगवान को प्रसंद कर उन्हें आउतार लेने के लिए प्रेरित क्या जा सकता है प्रहलाद ये कारण ही हिरण्य कश्यपू देसा अंकार में डूबा विनाशकारी असूर का उधार हुआ असूरों के हाँ जन्म लेने के बाद भी भक्त प्रहलाद को भगवान विश्णू का सर्व श्रेष्ट भक्त माना जाता है इससे ये साबित होता है कि परमपिता की भक्ती में कोई भेदभाव नहीं होता राजगद्धी पर बैठने के बाद भगवान विश्णू की भक्ती में लीन प्रहलाद ने कई वर्षों तक शान्ति पुर्वक राज किया भगवान विश्णू के ऐसे परमभक्त को आने वाले कई यूँं तक लोग नमन करते रहेंगे असुर यूणी में जन्म लिने के बाद जै और विजे का दूसरा जन्म राक्षस यूणी में हुआ रामभ और कुम्भकरण के रूप में और आखरी जन्म उन दुनों ने दुस्ट शत्री के रूप में दिया जिनका नाम था शिशुपाल और दंडवर्ग जै और विजे को दिये गए श्राप के अनुसार इन दो जन्म में भी उन दुनों का वद्ध भगवान विश्णु के अलतार के आखरी में है तो ऐसी थी कहानी भगवान विश्णु के परंभक्त भक्त प्रहलाद की दुमिए के अनुसार ऐसी नजेगा है जैसार की अनुसार झाल झाल